Welcome to Genesis IAS. तो हम अब नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है, कौन से टॉपिक्स हम आज डिस्कस करने वाले हैं। Important organizations related to the environmental conservation. Important organizations देख लेते हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑर्गेनाइजेशन है National Animal Welfare Board of India. इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे याद रखिए, इसका हेडक्वार्टर है वल्लभगढ़ में, बल्लभगढ़ हरियाणा में, ठीक है। National Animal Welfare Board of India, ये भी मैंने आपको बोला था किसने इस्टेब्लिश किया, किनके प्रयासों से इस्टेब्लिश हुआ था, ये रुक्मिणी देवी अरुंडेल है, उनके इससे ये इस्टेब्लिश हुआ था, वो फर्स्ट चेयरमैन भी थी इसकी, ठीक है। Formed under the Prevention of Animal Prevention to the Cruelty to the Animals Act 1962, ये हमने देखा है, ये एक्ट के अंडर ये बॉडी बनी है। एंड टोटल 28 मेंबर्स होते हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट देख लेते हैं National Board of Wildlife. National Board of Wildlife ये इंपॉर्टेंट है, National Board of Wildlife, इसको हेड कौन करता है, पीएम करते हैं इसको हेड, ठीक है। Then for environmental clearance National Board of Wildlife permission is necessary, ठीक है। Then boundaries if to be changed by of the national park and wildlife sanctuaries, तो ये परमिशन देता है, ठीक है। और अभी रिसेंटली की न्यूज़ में था, recently the count of a non governmental member reduced by the government, ठीक है। दो नॉन गवर्नमेंटल इसमें कौन से होते हैं, गवर्नमेंटल मेंबर होते हैं और नॉन गवर्नमेंटल मेंबर होते हैं, ठीक है, ओके, गवर्नमेंटल और नॉन गवर्नमेंटल मेंबर्स होते हैं, ठीक है। तो इसमें से अभी रिसेंटली क्या किया है, नॉन गवर्नमेंटल मेंबर्स की संख्या ये कम की है, ठीक है। ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये ये तो पता ही है इसके एक्ट कौन सा है, Wild Life Protection Act of 1972, ठीक है। बायोस्फीयर रिजर्व बायोडाइवर्सिटी एक्ट के अंदर आते हैं और जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर नेशनल पार्क आते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आती है, कम्युनिटी रिजर्व ये आते हैं, ठीक है। तो कौन सा किसके अंदर आता है ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिए, ठीक है। Then Central Pollution Control Board CPCB, ये इंपॉर्टेंट है, सीपीसीबी ये पोल्यूशन के रिलेटेड है, अंडर द कौन सा एक्ट के अंडर है ये, वाटर वाला act, water pollution and control वाला एक्ट 1974, 1974 वाटर एक्ट, ठीक है, वाटर एक्ट बोल सकते हैं डायरेक्टली आप इसको, ठीक है। फंक्शन क्या होता है, define under the Water Act and Air Act, मगर इसके फंक्शन जो है वो वाटर एक्ट और एयर एक्ट के अंदर डिफाइन किए गए, ठीक है। तो ये याद रखिए सीपीसीबी सिर्फ वाटर एक्ट नहीं है, वाटर एक्ट और इसके फ़ंक्शन जो है वो air act and water act दोनों के अंदर है, ठीक है, मगर इस्टेब्लिश किया गया है वाटर एक्ट के अंदर। Gives the technical assistance to the Ministry of Environment and Forest under the Environment Protection Act of 1986 ठीक है। Then programmes under CPCB ने प्रोग्राम्स कौन से कौन से ये किए प्रोग्राम्स लॉन्च किए। National air monitoring programme national water monitoring programme national ambient noise monitoring programme B S six जो नॉर्म्स अभी इम्प्लीमेंटेशन होने वाला था मार्च ट्वेंटी टू को, ठीक है, मार्च मार्च ट्वेंटी में, ठीक है, मार्च ट्वेंटी के बाद में, मगर कोविड नाइन्टीन की वजह से ये भी अभी आगे आगे इसको शिफ्ट किया गया है, ठीक है। Then eco city programme then reduce pollution in the urban area ये जो चीज़ें है, ये सब चीज़ें इसके अंदर है। कौन से प्रोग्राम्स है? सीपीसीबी के अंदर national air monitoring programme national water monitoring programme national ambient noise monitoring B S six implementation eco city programme and reduce pollution in the urban areas ठीक है? आगे देख लेते हैं wild life crime control bureau wild life crime control bureau ये किसके अंडर है? ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर है। Then coordination between the agencies reduce the crime related to the wild life and implement the various protocols ठीक है? तो इतने काम करता है ये। देन शेड्यूल फिफ्थ के अंडर शेड्यूल फिफ्थ के अंडर क्या होता है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर जो शेड्यूल फिफ्थ होता है उसके अंदर वर्मिन्स जो होते हैं वर्मिन डिक्लेयर होते हैं। वर्मिन्स क्या होते हैं? जिनको हम मार सकते हैं, ठीक है? और शेड्यूल सिक्स के अंदर टोबैको प्लांट वाला है, वो शेड्यूल सिक्स के अंदर आता है, याद रखिए। Wild life crime control bureau जो है वाइल्ड लाइफ वो डब्ल्यू पी एक्ट के अंडर है। कोऑर्डिनेशन बिटवीन एजेंसीज करता है reduce the crime related to the wild life implementation of various protocols ये चीज़ें करता है। ठीक है तो अब और एक इंपॉर्टेंट चीज़ देख लेते हैं हम operation under the W C C B wild life crime control bureau ठीक है, ये मेन पाँच ऑपरेशन है इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। सेव कुरमा है वाइल्ड नेट है लेस नोन है, और एक बिरबिल है, और पांचवा है ऑपरेशन थंडरबर्ड है, और एक सॉफ्ट गोल्ड है। ठीक है तो याद रखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पीआईबी के अंदर आया था तो वहाँ से ही डायरेक्टली हमने लिया है, ठीक है। तो सेव कुरमा किसके बारे में? स्टार टोर्टोइज के बारे में, याद रखिए। वाइल्ड नेट किसके बारे में? Stopping the trade of wild life through the WhatsApp, Telegram और इंस्टाग्राम। ये वाइल्ड नेट, नेट जो होता है वो नेट के ऐसे याद रख सकते हैं, ठीक है। लेस नोन क्या है? लेस नोन स्पीसीज जो है उनका ट्रेडिंग ये करने के लिए, स्टॉप करने के लिए, एनिमल के लिए, ठीक है। देन बिरबिल क्या है? बिरबिल हम याद रख सकते हैं बिर और बिल से, बिर और bill, stop the trade of birds and cats, ठीक है। बी आई आर बर्ड्स होता है और बिल का बिल कैट के इसके बिल्ली के टाइप में ऐसे याद रख सकते हो, तो ये बिर बिल, ठीक है। वो stop the trade of birds and cat poaching जो है वो भी स्टॉप करने के लिए। देन ऑपरेशन थंडरबर्ड जो है वो ये इंटरनेशनल ऑपरेशन है, ये इंटरनेशनल क्राइम स्टॉप करने के लिए ऑपरेशन थंडरबर्ड है, ठीक है। इंटरपोल का ऑपरेशन है, याद रखिए। देन सॉफ्ट गोल जो है वो टू, सॉफ्ट गोल किसके लिए? To target the shahtoosh shawl in smuggling. Shahtoosh soft goal याद रखिए किसको बोलते हैं, वो जो मिशन है ये शातूश शॉल के बारे में स्मगलिंग के लिए ये है इम्पोर्टेंट, ठीक है। देन आगे देखते हैं नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट अथॉरिटी है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। इसका, इसको हेड कौन करता है? इन्वायरमेंट मिनिस्टर, याद रखिए। हम्म, इसको इन्वायरमेंट मिनिस्टर करता है और जो ऊपर था वो <coughs> वाइल्ड लाइफ वाला उसको <coughs> सॉरी पीएम करता है, ठीक है। Three MPs also part of it. National tiger conservation authority के अंदर थ्री एमपीज भी होते हैं, ठीक है। देन टाइगर प्रोजेक्ट टाइगर जो है वो बहुत पहले लॉन्च किया था, उसका इम्प्लीमेंटेशन ये नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी करती है, ठीक है। Then submit the report to the government and government puts it in the parliament, तो पार्लियामेंट में भी इसको पुट किया जाता है, ठीक है। देन चीता रिस्टोरेशन का अभी जो प्रोजेक्ट चालू है वो कहाँ से लाने वाले बोलिए? नामीबिया में से लाने वाले, ठीक है। और कहाँ पे लाने वाले हैं? नौरादेही में, ठीक है। नौरादेही कहाँ पे है? एमपी में, एमपी में नौरादेही में ये लाने वाले, याद रखिए, ठीक है। Then approve state tiger conservation plan, plan, ठीक है। जो स्टेट का जो होता है टाइगर कंजर्वेशन प्लान उसको अप्रूव करता है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, ठीक है। देन सेंट्रल जू अथॉरिटी ये 1972 में बनी थी, ठीक है, सेंट्रल कंजर्वेशन अथॉरिटी। हम्म, ये सिर्फ इतना, सॉरी सेंट्रल जू अथॉरिटी 1972 के अंडर है, 1972 के एक्ट के अंडर बनी है। Then arid forest research institute ये जोधपुर में है, एरिड, एरिड है तो इसलिए जोधपुर में है, ठीक है। Then zoological survey of India ये याद रखिए कोलकाता में है, ठीक है। ये, ये बहुत पुरानी है, नाइनटीन, 1916 की है, ओके। जियोलॉजिकल और बॉटन, बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया तो इस पे, इससे भी पुरानी है, वो 1860 की है, ठीक है। हाँ, एटीन, सॉरी, 1890 की है बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया 1890 के, वो भी कोलकाता, कोलकाता बेस्ड है, ठीक है। ये सेम एज जियोलॉजिकल Zoological survey of India same ही होता है ये दोनों का, मगर ये बॉटनिकल प्लांट से रिलेटेड है, जूलॉजिकल ये जूलॉजी से एनिमल से रिलेटेड है। ये ये क्या करता है? Helps in the United Nation red data list formation और टैक्सोनॉमिकल पर्पज। टैक्सोनॉमिकल यानी नेमिंग, नेमिंग से रिलेटेड वाले उसके पर्पज के लिए वो हेल्प करता है, ठीक है। कौन सा? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है, Z S I. And naming of new species के बारे में भी ये हेल्प करता है। Then research in the animal and helps in chromosomal mapping, ठीक है, क्रोमोसोमल मैपिंग में भी हेल्प करता है, ठीक है। देन वन विज्ञान केंद्र, वन विज्ञान केंद्र जो है वो क्या है? Indian council for the forest research education जो है, इन्होंने ये प्रोग्राम लॉन्च किया है, वन विज्ञान केंद्र, ठीक है। ये हेडक्वार्टर कहाँ के, कहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है? देहरादून में, और ये under ministry of forest and climate change के अंडर है, 1986 के इसको इस्टेब्लिश किया गया था। Then provides info with respect to forest dissemination, इसके बारे में फॉरेस्ट डिसेमिनेशन के बारे में ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है वन विज्ञान केंद्र, ठीक है। ये वन विज्ञान केंद्र होगा, ठीक है। Then national museum for the natural history जो है वो national museum for natural history ये दिल्ली में है, ठीक है। ये मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंडर आता है। ये फायर, अभी इसको ये न्यूज़ में क्यों था? अभी रिसेंटली इसको फायर लगी थी इसलिए ये न्यूज़ में था, ठीक है। Wild life institute of India ये कहाँ पे? दे, देहरादून में। वाइल्ड लाइफ याद रखिए देहरादून में involve in the research. Forest survey of India भी देहरादून में है, ठीक है। Forest survey of India Dehradun establish 1981। Then TERI, TERI important, TERI और बीईई जो है वो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। टेरी में ये एक एनजीओ है, हेडक्वार्टर दिल्ली में उसका, उसका नाम पहले आ, पहले था Tata, Tata energy research institute ऐसा, देन मगर बाद में उसका द एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट किया है बाद में, ठीक है। देन ये ये इसके इनिशिएटिव्स देख लेते कौन से कौन से इन्होंने लिए थे। World summit on the sustainable development ये इनके अंडर हुआ था। देन ग्रीन ओलंपियाड इनके अंडर हुआ था। Then light of billion, light a billion life kerosene lamp जो केरोसिन लैम्प को एलईडी लैम्प से रिप्लेस किया था, उसका भी लाइट अ बिलियन लाइफ जो कैंपेन है वो भी टेरी के अंडर था, ठीक है। देन ग्रीन रेटिंग गिहाज जो है, गिहाज G R I H A गिहाज जो है वो इंटीग्रेटेड हैबिटेट असेसमेंट, ठीक है। Green rating for integrated habitat assessment ये भी टेरी के अंडर है, याद रखिए। ये कंफ्यूज होता है बी या टेरी है, फिर मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग है और इन्वायरमेंट है, ये सब में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, तो ये याद रखिए। गिहाज जो है वो बी बीईई और टेरी है और ministry of new and renewable energy भी है इसमें, ठीक है। ये कमर्शियल और रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स के लिए कोड जो है ये भी डेवलप करते हैं, ग्रीन रेटिंग्स, ठीक है। Then centre for science and environment, ये एनजीओ है, ये डाउन टू अर्थ जो मैगजीन जो है अपना वो पब्लिश करती है, यही centre for science and environment, इतना ही याद रखिए, बाकी कुछ नहीं है। ये रिसर्च पब्लिकेशन होता है डिजास्टर मैनेजमेंट एनवायरनमेंट में, क्लाइमेट चेंज के अंडर, ठीक है। इसको प्राइज मिला था Indira Gandhi prize for the peace and disarmament and development के लिए। Then Salim Ali institute of ornithology, ये ऑर्निथोलॉजी क्या होता है, ये स्टडी ऑफ द बर्ड्स होता है, ठीक है। Then ये कहाँ पे है, बॉम्बे में, याद रखिए ये भी प्राइवेट है, ये बॉम्बे में। First organisation where public NGO partnership, यहाँ पे पब्लिक और एनजीओ की पार्टनरशिप है, सॉरी ये दोनों का मिश्रण है, पब्लिक और एनजीओ का, पब्लिक यानी गवर्नमेंट और एनजीओ। एनजीओ कौन सी है, <clears throat> बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री ऑर्गेनाइजेशन और ये मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, ये दोनों का जॉइंट इनिशिएटिव है Salim Ali institute of ornithology. ये बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी ये भी बहुत पुरानी सोसाइटी है, ठीक है। Then bureau of energy efficiency, ये जो इम्पोर्टेंट है, बीई, बीई के अंडर कौन से कौन से प्रोजेक्ट है, कौन से कौन से चीज़ें आती है वो भी देख लेंगे हम। ये क्या करता है, एनर्जी कंजर्वेशन बिल्डिंग कोड इसके अंदर देता है, देन कमर्शियल बिल्डिंग के लिए, याद रखिए, ठीक है। कमर्शियल बिल्डिंग के लिए गिहाज देखा था हमने, गिहाज में भी टेरी भी था, बीई भी था, ministry of new and renewable energy भी था, ठीक है। ये उसके जैसा ही बिल्डिंग कोड है कमर्शियल बिल्डिंग्स के लिए। देन इको निवास संहिता जो है ये रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स के लिए कोड्स है under the ministry of power, और क्रिएट कब किया था, मार्च 2002 में एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट के अंडर, ठीक है। एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट 2001 के अंदर इसको क्रिएट किया गया था, ठीक है। ये एक्ट 2001 का है और ये क्रिएट किया गया था 2002 में, ठीक है। इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल जो है, इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल, ये, ये लीड्स जो रेटिंग सिस्टम है उसको ये उसकी ऑर्गेनाइज लीड्स जो है यूनिवर्सल जो है लीड्स बहुत ग्लोबल लेवल पे प्रोग्राम है लीड वाला, तो उसको इंडिया में जो देखती है इंस्टीट्यूट उसको नाम है green Indian green building council. एक ग्लोबल ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल है ओरिजिनल, उसकी इंडियन वाली ब्रांच जो है उसको इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल बोलते हैं, ठीक है। Then leadership in the energy and environment design, ये इनका ये, ये लॉन्ग फॉर्म है, ठीक है, लीड्स का। Green building codification programme used world wide, ये world wide used green building codification certification programme है। ये सर्टिफिकेशन दे दिए ग्रीन बिल्डिंग्स के लिए, कैसे होने चाहिए कैसे नहीं वो देखते हैं और उसके हिसाब से उनको सर्टिफिकेशन दिया जाता है। इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल, याद रखिए green building council. Geological survey of India, हमने देखा जियो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ़ इंडिया वैसे ही जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया ये क्या करते हैं? Two nominated site at geo park status अभी उन्होंने इसने क्या किया है? टू साइट्स को जियो ग्लोबल पार्क स्टेटस दिया है उसको ना। एक लोनार लेक जो है और ये सेकंड जो है ये मरियाज मरियाज मेयर्स मेयर्स आइसलैंड मेयर्स आइसलैंड भी बोल सकते हैं इसको, Meyers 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 Island Meyers Island और मैपल बीच ये कर्नाटक के यहाँ पे, ठीक है? ये मैपल बीच और मेयर्स आइसलैंड कर्नाटक के वहाँ पे known for distinctive geological formation of columnar resotic lava वो कॉल्यूमिनार रेसोटिक लावा है, वो एक डिस्टिंक्ट जियोलॉजिकल फॉर्मेशन है उससे ये फॉर्म हुआ है, इसीलिए उसको लावा से फॉर्म हुआ है और डिफरेंट टाइप का, इसीलिए उसको ग्लोबल पार्क स्टेटस इसको दिया है, ठीक है। टू साइड्स ने नॉमिनेट की है, कौन सी? लोनार लेक और मैपल्स बीच और मेयर्स आइसलैंड, ठीक है। ये लोनार लेक अभी भी अभी भी अभी न्यूज़ में था, वो किसके लिए था? उसका कलर जो है वो ग्रीन से लेके ग्रीन ग्रीन से लेके क्या हुआ है, हो गया था, पिंक हो गया था। और पिंक क्यों हुआ था वो इसके, उसको रिसर्च करने के लिए साइंटिस्ट ने उसको, उसके सैंपल दो जगह पे भेजे, एक नागपुर में भेजे और एक पुणे में भेजे। पुणे में अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट में भेजे और नागपुर में है जो नेरी जो है नीरी में वो नीरी में भेजे, N double E R I, ठीक है, इसमें भेजे और ये आगरकर इंस्टीट्यूट में भेजे, ठीक है, ये बाद में हम देख ही लेंगे। देन सेंट्रल वाटर कमीशन जो है, सेंट्रल वाटर कमीशन ये क्या करता है? सेंट्रल वाटर कमीशन ये स्टडी करता है हेवी मेटल्स के लिए इन द मेजर रिवर्स और bureau of energy Indian standard gave minimum standard for the safe limit. Minimum standard safe limit के लिए ब्यूरो ऑफ़ इंडियन स्टैंडर्ड वो है सेंट्रल वाटर कमीशन के अंडर है ये सब, ठीक है। Then C S I R है नेशनल जियो फिजिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, ये ये दोनों मिला के जियो केमिकल बेसलाइन एटलस निकालते हैं और measures the oxides metals ETC ये सब कुछ मेजर करते हैं, ठीक है। Then NGT, NGT के बारे में जान लेते हैं। एनजीटी क्या है? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ट्रिब्यूनल, हमने ये पहले भी जाना था, अभी भी और जान लेते हैं। Under the adjudication of NGT, NGT के एजुकेशन में कौन सी कौन सी चीजें आती है याद रखिए, ये छह एक्ट्स आते हैं। वाटर, वाटर वाला एक्ट आता है 74 वाला, water control and pollution act, then air prevention and control and polluting act 74 वाला आता है, दोनों भी 74 वाले। देन एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट जो आता है 1970, 1986 वाला। Then public liability insurance act, ये आ, कुछ हजार्डस वेस्ट की वजह से वगैरह कुछ हो गया तो वो इंश्योरेंस भी देता है इस, ये 91 ये एक्ट भी इसके इसके अंडर आता है। Then forest conservation act of 1980 वाला आता है, ठीक है? याद रखिए कौन सा नहीं आता है, और वाटर एक्ट भी आता है इसके अंडर, ठीक है? देन एक कौन सा नहीं आता है 1972 का एक नहीं आता है और 27 का नहीं आता फॉरेस्ट फॉरेस्ट एक्ट वाला। एक फॉरेस्ट एक्ट है सेवेंटी ट्वेंटी सेवन वाला और एक सेवेंटी टू वाला जो seventy wild life protection act जो है सेवेंटी टू वाला, वो भी नहीं आता इसके अंदर और ये फॉरेस्ट एक्ट नहीं आता। और और एक चीज़ नहीं आती है फॉरेस्ट राइट्स एक्ट जो है फॉरेस्ट राइट्स एक्ट जो है 2006 वाला, ठीक है, अभी उसमें अमेंडमेंट हुई है 2016 में शायद तो वो भी वो भी चीज़ इसके अंदर नहीं आती तो एनजीटी के अंदर मेन तीन चीज़ें नहीं आती है, ठीक है 72 वाला एक्ट 27 वाला एक्ट और 2006 फॉरेस्ट राइट्स एक्ट ये चीज़ें नहीं आती है, बाकी सब चीज़ें इसके अंदर आती है। और याद रखिए एनजीटी के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है एनजीटी के अंदर जो अगर आपको अपील करना है तो वो डायरेक्टली आपको सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़ता है, उसको हाई कोर्ट में जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। ये आर्गुमेंट हुआ था, एक एक केस थी, वो केस का नाम मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए कि कौन से केस के बाद में ये ये पावर ये उसने हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि आप हाई कोर्ट को जो ट्रिब्यूनल्स है उनको बाईपास नहीं कर सकते हैं हाई कोर्ट से, क्योंकि हाई कोर्ट से पावर छीन नहीं सकते कि डायरेक्टली बाईपास होके वो सुप्रीम कोर्ट में जाए, क्योंकि ट्रिब्यूनल बनाए गए थे उसके बाद में कुछ कुछ ट्रिब्यूनल्स को ट्रिब्यूनल्स के लिए अगर आपको अपील करना है तो वो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में गया था, मगर एक केस हुआ था कोई तो 1999 में शायद, ठीक है, उसका नाम वैसा ही है, वो केस का नाम आप Mains में कोट भी कर सकते हो वो, वो केस को, ठीक है। वो डायरेक्टली आप सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकते, आपको हाई कोर्ट से होके जाना पड़ेगा। मगर एनजीटी एक्ट जो है वो उसके लिए उसके लिए एक्सेप्शनल है, या, याद रखिए ये चीज़, ठीक है। देन पेटा इंडिया, पेटा ये तो आपको पता है ये एनिमल वेलफेयर वाली इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। इसका क्या है, people for ethical treatment of animal, इसका लॉन्ग फॉर्म है, 2000 में एस्टेब्लिश हुई थी। एनिमल्स आर नॉट, इसका मोटो क्या है, animals are not there for eat wear experiment on और यूज फॉर द एंटरटेनमेंट, ये इनका ब्रीद वाक्य है, ठीक है। Then national Ganga river basin authority जो है वो गंगा रिवर के लिए फॉर्म की गई थी 2009 में अंडर ENVIRONMENT प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंडर। इसके अंडर 23 मेंबर्स होते हैं। पीएम चेयर करता है, याद रखिए जिसको पीएम चेयर करता है वो बॉडी इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसीलिए ये बॉडी याद रखिए national Ganga river basin authority, ठीक है।
Then Indian Energy Development Agency Limited IREDA इसके बारे में ये भी इस पे question आया है। Last year previous year question आप देखोगे तो या आपको पता चलेगा कि इसमें इरिडा पे question आया था तो इरिडा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है under Ministry of New and Renewable Energy के अंडर है। Provide providing term bonds for the renewable energy project ठीक है? ये रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स के लिए ये क्या करती है? टर्म लोन्स प्रोवाइड करती है, ठीक है? टर्म लोन्स प्रोवाइड करती है, ठीक है? रिन्यूएबल एनर्जी के लिए। Then C S I R under the Societies Registration Act के अंडर है, ये Council for Scientific and Industrial Research ठीक है? ये इसका लॉन्ग फॉर्म है। ये under the Society Registration Act के 28 मेंबर की बॉडी होती है पीएम एक्स ऑफ़ को चेयरमैन होता है सीएसआई का, ये भी इंपॉर्टेंट है। CSIR Ganga River Basin Authority ठीक है? और टाइगर कंजर्वेशन का कौन होता है? याद रखिए इन्वायरमेंट मिनिस्टर होता है और वाइल्ड लाइफ वाला वाइल्ड लाइफ बोर्ड वाला, उसका जो होता है वो पीएम होता है, याद रखिए ये चीज़, ठीक है? ये कंफ्यूज होती है बहुत बार चीज़ें, इसीलिए मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ। Wild life trust of India ये एनजीओ है, ठीक है, एक एनजीओ है Wild Life Trust of India ठीक है। तो यहाँ पे आपके इन्वायरमेंट रिलेटेड बॉडीज खत्म होते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। क्या क्या देखा हमने, कौन सी कौन सी बॉडीज देखी, इम्पोर्टेंट ORGANIZATION देखी, नेशनल एनिमल वेलफेयर बोर्ड ये बल्लभगढ़ में हरियाणा में, देन रुक्मिणी देवी अरुंडेल के बारे में सुना, उनके वो चे, वो चेयरमैन थी फर्स्ट, उनके इससे प्रयत्न से वो हुआ था। Then National Board of Wild Life उसको पीएम हेड करता है, ठीक है, बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ वाला, ठीक है। Then Central Pollution Control Board CPCB है 1974 एक्ट के अंडर है, ठीक है। देन ये प्रोग्राम्स कौन से कौन से, इको सिटी प्रोग्राम याद रखिए, ये reduce the pollution in the urban area और बी एस फोर इम्प्लीमेंटेशन वगैरह बाकी है, पता ही होता है हमें generally. Then Wild Life Crime Control Bureau जो है उसके under, Wild Life Crime Control Bureau के अंडर ये इसके अंडर जो प्रोजेक्ट्स है, कुरमा है, कुरमा यानी केचुआ, तो टर्टल के बारे में, स्टार टॉर्टोइज के बारे में। देन वाइल्ड नेट है जो स्टॉप करने के लिए व्हाट्सएप वगैरह पे जो है ट्रेड उनका। देन लेस नोन स्पीसीज को स्टॉप करने के लिए उनका ट्रेड वगैरह, वो लेस नोन वो। देन बिरबिल है, बिरबिल किसके लिए, stop the trade of bird and cat poaching के बाद में ऑपरेशन थंडरबर्ड है, थंडरबर्ड किसके लिए है, इंटरनेशनल क्राइम स्टॉप करने के लिए है, ठीक है। Then soft goal, soft goal किसके लिए है, to target the shahtoosh shawl जो है उनका सब स्मगलिंग ये करने के लिए है। देन ऑपरेशन थंडरबर्ड वही, वो इंटरनेशनल क्राइम के लिए था। Then National Tiger Conservation Authority Wild Life Protection Act 1972 के अंडर है ये, इसको हेड कौन करता है? ये इन्वायरमेंट मिनिस्टर करता है थ्री एमपीज होते हैं, ठीक है। Project tiger then cheetah restoration है। देन हमने देखा सेंट्रल जू अथॉरिटी देखा एरिड रिसर्च इंस्टीट्यूट जोधपुर में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया का हेडक्वार्टर कोलकाता में इसका और बॉटनिकल का भी हेड हेडक्वार्टर वहीं पे, ठीक है। ये पुरानी कौन सी है याद रखिए, ये बॉटनिकल सर्वे पुरानी है। देन वन विज्ञान केंद्र के बारे में हमने देखा, वन विज्ञान केंद्र ये Central Indian Council for Forest Research and headquarter Dehradun में है, ठीक है। Under the Ministry of Environment and Climate Change provides information with respect to forest dissemination. National Museum for ये आग लगी थी इसको दिल्ली में, याद रखिए। Wild Life Institute of India Dehradun में है, ठीक है। Then Forest Survey of India Dehradun में, टेरी टेरी के बारे में देखा था, ग्रीन ओलंपियाड करती है, World Summit for the Sustainable Development करती है, लाइट लाइट ए बिलियन कैंपेन है, देन ग्रीन रेटिंग गिहाज देखा हमने, ठीक है। गिहाज के अंदर सब कुछ तीनों भी है, मिनिस्ट्री ऑफ़ एनवायरनमेंट भी और TERI. Then Centre for Science and Environment ये एनजीओ है, ये वाली किसके डाउन टू अर्थ वाली। Then Salim Ali Institute important है, बॉम्बे वाली, ये दोनों का ज्वाइंट इनमें वेंचर है। किसका? Public Ministry of New and Renewable sorry Ministry of Environment और बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी है ऑर्गेनाइजेशन, ये इसके एनजीओ है उसके दोनों का है। Then Bureau of Energy Efficiency है, Energy Conservation Building Code for the commercial buildings के लिए। देन इकोनियास संहिता देखा हमने, कोड फॉर रेसिडेंशियल बिल्डिंग के लिए, याद रखिए ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करेगा आपको बाद में। Indian Green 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 Building Council जो है लीड्स के बारे, ये लीड्स रेटिंग जो सिस्टम है उसके बारे में, ये क्या है, सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करते हैं ग्रीन बिल्डिंग के लिए, वर्ल्ड वाइड यूज्ड प्रोग्राम है ये। Then Geological Survey of India, दो दो साइट्स हमने देखी, लोनार और ये मैपल बीच, और ये कहाँ पे याद रखिए, ये कंफ्यूज होता है, गोवा के नज़दीक है, कर्नाटक के नज़दीक है क्या, ये कर्नाटक के नज़दीक वाला बीच है, ठीक है, या तमिलनाडु वगैरह, ये बहुत कुछ ऑप्शन में दे सकते हैं। देन सेंट्रल वाटर कमीशन जो है, सेंट्रल वाटर कमीशन ये study the heavy metals in the major rivers ये करता है। Bureau of Indian Standard gave the minimum standard for safety limit. Then CSIR and National Geo Geophysical Research Institute Geochemical Baseline Atlas जो है ये पब्लिश करता है CSIR and National Geophysical Research Institute. Then NGT के बारे में जो क्या करता है, मेजर्स करता है ऑक्साइड और मेटल। Then एनजीटी के बारे में देखा हमने, एनजीटी क्या करता है, वाटर, ये कौन से कौन से एक्ट उसके अंडर है कौन से नहीं है देखा। देन पेटा पेटा देखा। Then National Ganga River Basin Authority देखा हमने। देन इरिडा के बारे में देखा। देन सीएसआईआर के बारे में देखा। Then Wild Life Trust India के बारे में देखा। तो चलो दोस्तों मिलते हैं अभी अगले लेक्चर में, तब तक के लिए स्टडी हार्ड।